हेलो तो स्वागत है आप सबका टीम सर में बात करने वाले अपना भाई आज के लिए जो दूसरा टेस्ट रहने वाला है। अब पहला जैसा देखो जो प्रेडिक्शन थी पहले में एकदम ज़बरदस्त गई है सारी की सारी, चाहे फिर वो अश्विन को लेके हो सबसे ज़्यादा पॉइंट दिए, जडेजा को लेके हो इतने अच्छे खासे पॉइंट यहाँ से जो है जडेजा ने निकाल कर दिए थे, ठीक है। तो अब आज के लिए क्या है, आज के लिए क्या वापस दोनों को बनाना है कैप्टन वाइस कैप्टन या पिच होगी अलग, आ, तो सारी चीज़ें करेंगे डिस्कस, तो वीडियो को आखिर तक देखते रहना। और साथ साथ क्या साथ साथ ना वो Telegram Channel ज्वाइन कर लोगे तो काम जो बढ़िया बन जाएगा, डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको लिंक। बाकी उसके साथ एक और चीज़ है जो कि कंपलसरी है आपके लिए, वो ये है कि आपको वीडियो को लाइक कर देना है, चैनल पर अगर नए हो सब्सक्राइब कर लेना है, ठीक है। और साथ साथ बेल नोटिफिकेशन भी दबा देना ताकि आगे आने वाले जितने मैचेस की वीडियोस है बिल्कुल मिस ना हो। हाँ, बाकी देखो बात करें मैच की, सुबह साढ़े नौ बजे रहेगी इस मैच की हेडलाइन, ठीक है। तो ये ध्यान रखना आ, कि भाई इंडिया का मैच है तो ज़्यादातर क्या होता है ना कि भाई शाम को याद रहता है कि ढाई बजे होगी डेडलाइन या शाम को सात सात बजे साढ़े सात बजे होगी, साढ़े नौ बजे रहेगी। ग्रीन पार्क कानपुर में जो मैच है वो खेला जाएगा सेकंड टेस्ट। अब यहाँ कानपुर में हो चुके हैं तेईस मैचेस, जिसमें से सात जीते बैटिंग फर्स्ट ने, तीन जीते बैटिंग सेकंड करने वाली टीम ने, और तेरह मैचेस यहाँ पर ड्रॉ रहे हैं। यहाँ पर सबसे ज़्यादा जो मैचेस है वो ड्रॉ रहते हैं और टीम थोड़ा कम ही जीतती है। बट चूंकि मैच india vs Bangladesh रहने वाला है तो रिजल्ट निकलने के बहुत हाई चांसेस है और ऑब्वियसली इंडिया फेवरेट्स रहने वाली है, ठीक है। बाकी यहाँ पर फर्स्ट बैट करते हुए जो एवरेज स्कोर है वो तीन सौ सत्तर के आसपास है। और देखो बात कीजिए अपने भाई यहाँ पर जो टेस्ट मैचेस है, तो टेस्ट मैचेस का यहाँ पर क्या हाल है कि थोड़े पुराने हैं यहाँ पर टेस्ट मैचेस, सिर्फ रिसेंट के दो ही हैं, एक दो हज़ार सोलह में हुआ था, एक दो हज़ार इक्कीस में हुआ है, ठीक है। ये दो टेस्ट मैच है। बट अगर उससे पहले फिर मैं जाऊँ तो फिर वो दो हज़ार आठ नौ दो हज़ार नौ वाले मैचेस है, तो वो कुछ ज़्यादा पुराने हो जाते हैं। तो यहाँ पर जो दो टेस्ट जो दो टेस्ट मैचेस में जो विकेट्स है उसकी अगर बात की जाए तो ज़्यादातर विकेट ऑब्वियसली यहाँ पर स्पिनर्स के रहे, और जो स्पिनर्स ने आप देखोगे विकेट निकाले अट्ठारह विकेट और ये पंद्रह विकेट देख रहे हो ना, इन दोनों ही इनिंग में सेकंड और फोर्थ इनिंग में दोनों टेस्ट मैचेस में इंडिया ने गेंदबाजी की है। और ये जो विकेट्स आप देख पा रहे हो कि भाई जो थर्टी थ्री विकेट ये कुल मिला के निकाले हुए, इसमें से भी थर्टी थ्री में से twenty eight wickets, twenty eight to twenty nine wicket जो है वो अश्विन और जडेजा के प्लेयर ने निकाले, ठीक है। तो यहाँ पर ये दोनों बॉलर्स आज भी कमाल कर सकते हैं। और इस पिच की खास बात ये भी है कि भाई जैसा जैसा मैच आगे बढ़ता है पिच स्पिनर को थोड़ा और ज़्यादा सपोर्ट करती है। बाकी पेसर्स के विकेट रहते हैं ऐसा नहीं है, बट पहली इनिंग में डेफिनेटली यहाँ पर पेसर्स अच्छा कर सकते हैं। तो इनकेस अगर बांग्लादेश पहले गेंदबाजी करना है, बॉलिंग करना है, तो उनके पेसर्स हो सकता है भाई वापस विकेट निकाल लें, ठीक है। नेक्स्ट अगर बात करें इंडिया की Playing11 की, तो रोहित शर्मा, जायसवाल, गिल, आप सेम Playing11 सेम क्योंकि स्कोर अनाउंस हुआ है तो सेम Playing11 आपको इंडिया की तरफ से देखने को मिल सकती है। एक चेंज जो एक्सपेक्टेड है वो ये कि मोहम्मद सिराज की जगह पर कुलदीप यादव को जो है वो खिलाया जा सकता है। एक ये चेंज ज़रूर मैं बोलूँगा कि ये थोड़ा सा एक उड़ती उड़ती खबर है कि सिराज की जगह पे इस मैच में जो है कुलदीप यादव आ सकते हैं, मतलब टीम जो है वो तीन स्पिनर्स के साथ में खेल सकती है। तो अगर कुलदीप यादव आता है I think important ये बनने वाला है। हालांकि ज़्यादातर विकेट मेरे को स्टिल लगता है कि अश्विन जडेजा का प्लेयर ही निकालेगा, बट कुलदीप यादव के नाम पे भाई विकेट रह सकते हैं। और पेसर्स में मेरे को लगता है कि आज के लिए बुमराह भैया जो है वो कमाल कर सकते हैं यहाँ से, ठीक है। आ, उसके बाद में यहाँ से इंडिया की Playing11 की बात की जाए तो आ, रोहित शर्मा रहेंगे, जायसवाल रहेंगे। अब रोहित शर्मा पहले मैच में तो उतना कुछ नहीं चले, बट बात की जाए अगर जायसवाल की बढ़िया खेला यहाँ से। बट आज के लिए डेफिनेटली रोहित शर्मा हुआ, जयसवाल हुआ, इवन शुभमन गिल है, विराट कोहली है, चारों प्लेयर यहाँ से इंपॉर्टेंट बनेंगे। के एल राहुल मैं थोड़ा वो फिफ्टी फिफ्टी टाइप चॉइस में यहाँ से डाल दूंगा, क्योंकि फिलहाल के लिए ऋषभ पंत ज़्यादा बेटर ऑप्शन जो है वो दिख रहा है, ठीक है, बैटिंग करते हुए। उसके बाद में जब हम बात करें अश्विन जडेजा, चाहे कैसा भी भाई देखो रिसेंट फॉर्म हो, ऑब्वियसली पिछला मैच अच्छा खेला है, बट अगर वैसे भी रिसेंट फॉर्म भी देखें आ, या कैसे भी, तो जडेजा और अश्विन यहाँ से इंपॉर्टेंट बनेंगे और एक कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए दोनों ही प्लेयर यहाँ से जो है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट बनने वाले हैं लास्ट मैच की तरह। उसके बाद में अगर बात करें आकाशदीप, सिराज, बुमराह, यही तीनों खेले, आपको पता है बुमराह यहाँ से काफ़ी इंपॉर्टेंट बॉलर रहेगा ही रहेगा। साथ में अगर थोड़ा डिफरेंशियल जाना चाहो आकाशदीप के साथ में जा सकते हो, और हाँ सात से ज़्यादा प्लेयर इंडिया की तरफ से ले सकते हो, क्योंकि बांग्लादेश की तरफ से गिने चुने ही हैं जो अच्छा कर पा रहे हैं, तो इस वजह से सात से ज़्यादा प्लेयर हम इंडिया के साथ में लेके जा सकते हैं। आ, सिराज अगर खेलता है तो मैं उतना ज़्यादा सिराज के साथ में नहीं जाऊंगा, बट हाँ इनकेस अगर यहाँ से कुलदीप यादव खेलता है तो वो आई थिंक फिर इंपॉर्टेंट यहाँ से रहेगा ही रहेगा। हालांकि इन दोनों के स्पेल के बीच में कुलदीप यादव के ओवर जहाँ तक मेरे को लगता है थोड़े से कम आ सकते हैं, बट हाँ स्टिल कुलदीप यादव विकेट निकाल सकता है। नेक्स्ट अगर बात करें इनके बेंच की तो फिर कुलदीप यादव है जिनका रिसेंट फॉर्म ऑब्वियसली भाई काफ़ी ठीक ठाक है। उसके बाद में सरफराज खान है। अब सरफराज खान का आप सबको पता है डोमेस्टिक किंग भाई साहब, इतने अच्छे अच्छे रन मारते हैं। हाँ टेस्ट मैच जब खेले थे उसमें भी अच्छी पारियाँ इन्होंने खेली ज़रूर थी। और उसके बाद में नेक्स्ट बात की जाए अक्षर पटेल, जुरैल और यहाँ से यश दयाल। अब चांसेस थोड़े से कम है अक्षर पटेल के खेलने के। ध्रुव जुरैल और यश दयाल के भी काफ़ी कम रहेंगे, क्योंकि ध्रुव जुरैल को तो मौका तब जाके मिलेगा जब पंत भैया फ्लॉप हो, ठीक है, क्योंकि इसके सामने तो भाई विकेट कीपर में दो दो चॉइसेस सामने हैं, एक तो के एल राहुल और एक यहाँ से ऋषभ पंत। बाकी अगर बात करें बांग्लादेश की Playing11 की, आ, तो उसमें यहाँ से काफ़ी इंपॉर्टेंट, यहाँ से थोड़ा सा डेप्थ में समझते हैं कि इंडिया की तरफ से तो ज़्यादा कुछ था नहीं। शदमैन इस्लाम है, पहले मैच में दो और पैंतीस, दूसरे में जाकिर हसन आते हैं, तीन और तैंतीस इनकी तरफ से रहा था। रिसेंट फॉर्म दोनों का यहाँ से ठीक ठाक है, अगर रिस्क लेना चाहो तो ले लेना। आ, बाकी जहाँ तक है बुमराह भाई शुरुआत में एक पार्टनरशिप जरूर तोड़ सकता है। बाकी नजमुल हुसैन शांतो, अब देखो एक ही बैटर मेरे को ऐसा लगा जो अश्विन के अगेंस्ट में अच्छी बल्लेबाजी कर रहा था, हालांकि है left hander but still Ashwin के अगेंस्ट में बढ़िया खेल रहा था, और वो था यहाँ से नजमुल हुसैन शांतो। ट्राई कर सकते हो अगर करना चाहो, पहले मैच में काफ़ी अच्छे पॉइंट्स दिए थे। मोमिनुल हक दोनों पारियों में एक एक ओवर कराया था, बैटिंग से उतना कुछ खास यहाँ से किया नहीं। अश्विन ज़्यादा दिक्कत है मोमिनुल हक के लिए जो है वो क्रिएट यहाँ से कर सकता है। और देन आते हैं यहाँ से मुशफिकर रहीम, ऑब्वियसली एक्सपीरियंस है बट उतना अच्छा फॉर्म नहीं दिख रहा है। एक दो पारियाँ अगर मैं, एक दो नहीं सॉरी दो तीन अगर मैं पारियाँ यहाँ से छोड़ दूँ तो स्पेशली यहाँ से अगर देखा जाए टेस्ट मैच में तो ज़्यादा कुछ खास नहीं किया है मुशफिकर रहीम ने। देन बारी आती है लिटन दास की, आ, पिछले मैच में बाईस और एक रन, उससे पहले लगातार बढ़िया कर रहे थे, दो तीन मैचेस अच्छे, एक सौ अड़तीस, छप्पन, चौवन, बट बात वही है रेड बॉल में चांसेस मेरे को आज भी वैसे थोड़े कम ही लग रहे हैं लिटन दास के। आई थिंक कि बांग्लादेश की तरफ से बैट्समैन में यहाँ से नजमुल हुसैन शांतो, बाकी ऑलराउंडर्स और बॉलर्स के साथ में ज़्यादा सही है। शकीब अल हसन लेना चाहो एज एन ऑलराउंडर रहेगा, बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों करेगा, एक यहाँ से डिसेंट ऑप्शन अपने पास में है। मेहंदी हसन मिराज का भी सेम सीन है कि भाई बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों कर सकता है, तो डेफिनेटली यहाँ से आप एक ऑप्शन अपने पास में ज़रूर बनता है। एक विकेट और दो विकेट पिछले मैच में रहे थे, बाकी सत्ताईस और आठ रन भी बनाए थे।
तस्कीन अहमद, हसन महमूद, नाहिद राणा। अब नाहिद राणा इस मैच में अगर आप मिनी ग्रैंड लीग खेल रहे हो या ग्रैंड लीग वगैरह ट्राई कर रहे हो तो नाहिद राणा आई थिंक आप बिल्कुल यहाँ से ट्राई करके चल सकते हो। लास्ट मैच बॉलिंग काफ़ी सही की थी। आ, बाकी तस्कीन अहमद, हसन महमूद, हसन महमूद पाँच विकेट पहले इनिंग में, दूसरे में ज़ीरो, और तस्कीन अहमद पहली इनिंग में तीन, दूसरे में एक विकेट। दोनों में से जाना चाहो तो किसी एक के साथ में जा सकते हो। बाकी आई थिंक कि मेहंदी हसन मिराज हो गया, नाहिद राणा हो गया, शकीब अल हसन है, नजमुल हुसैन शांतो है, ये कुछ ज़्यादा डिसेंट ऑप्शन जो अपने पास वो बनते हैं। बाकी बेंच की बात की जाए तो बेंच में इनके पास में तैजुल इस्लाम भी है। अगर वैसे ये हो सकता है कि नाहिद राणा की जगह पे तैजुल इस्लाम को भी खिला ले, क्योंकि नाहिद राणा को तीन चार बॉलिंग अच्छी की थी बट विकेट उतने नहीं मिले थे, और मेनली तो फिर विकेट ज़्यादा इंपॉर्टेंट बनते हैं ना, तो हो सकता है कि तैजुल इस्लाम को मौका दे टीम, क्योंकि इंडियन टीम में ज़्यादातर राइट हैंडर्स भी है। आ, क्या बोलते हैं उसको, रोहित हो गया, ठीक है, शुभमन गिल है, विराट कोहली है, के एल राहुल है, तो फिर उस वजह से आ, बाकी महमूदुल हसन जो है एज एन ओपनर आ सकता है शैडमैन इस्लाम की जगह पर, चांसेस बिल्कुल बनेंगे। और महमूदुल हसन जो है काफ़ी अच्छा बैट्समैन है, ठीक है, ट्राई कर सकते हो आप जीएल वगैरह में। उसके बाद में जाकिर अली है, खालिद अहमद, नईम हसन यहाँ से देखने को मिल जाते हैं, चांसेस थोड़े से कम रहेंगे बाकी इनके खेलने के। और अगर किसी को कन्फ्यूज़न हो कि भाई शकीब अल हसन ने अनाउंसमेंट, वो रिटायरमेंट अनाउंस कर दिया है, तो वो मीरपुर में साउथ अफ्रीका के अगेंस्ट में जब खेलेगा उसके बाद होगा, तो कंफ्यूज मत होना, ठीक है। और शकीब अल हसन के ऊपर इवन इंजरी के ऊपर भी कुछ एक र्यूमर ये है कि भाई हो सकता है खेले ना खेले, तो वहाँ तक एक स्टेटमेंट जो मैंने देखी थी इनके कोच की या एक किसी मतलब टीम मैनेजमेंट में से कि भाई शकीब अल हसन का अभी तो कोई ऐसा सीन है नहीं कि नहीं खेलेगा, खेलने के पूरे चांसेस है। और अगर नहीं खेलता है तो फिर उस केस में हो सकता है कि आपको जाकिर अली हो गया या फिर आपको खालिद अहमद हो गया, ये खोलते ये खेलते हुए दिख जाए। बाकी इस वेन्यू पर तेईस में से भाई इंडिया टीम का भी रिकॉर्ड एकदम सेम है वेन्यू स्टैट्स की तरह, तेईस में से सात जीते, तीन हारे हैं, तेरह मैचेस यहाँ पर इंडिया ने ड्रॉ खेले, तो इंडिया का रिकॉर्ड ऑब्वियसली इस ग्राउंड पर काफ़ी ठीक रहता है। बांग्लादेश पहली बार खेलने वाली है, और अगर रनों की बात करूँ मैं इस ग्राउंड पर तो फिर उसमें सबसे पहले नाम रोहित शर्मा, विराट कोहली, इनमें से किसी का नहीं आता है, नाम आता है जडेजा का। दो मैच में एक सौ बयालीस रन बनाए हुए, इनिंग की बात नहीं कर रहा हूँ, मैच की बात कर रहा हूँ, ठीक है, यहाँ पर आप मैच समझ लेना। दो मैच में एक सौ बयालीस रन है जडेजा के नाम, दो मैच में 110 रन है अश्विन के नाम, और केएल राहुल ने इस ग्राउंड पर एक मैच खेला है जिसमें उसने एक इनिंग में तो अड़तीस बनाए थे और एक इनिंग में उसने बत्तीस रन बनाए थे। नेक्स्ट बात करें विकेट्स की तो अश्विन दो मैचेस और सोलह विकेट निकाल रखे हैं, एवरेज स्ट्राइक रेट काफ़ी बेहतर। जडेजा की बात की जाए दो मैच में ग्यारह विकेट है, अक्षर पटेल की बात की जाए एक ही मैच में छः विकेट निकाल दिए थे, ठीक है। बाकी यहाँ पर ज़्यादा प्लेयर खेले नहीं है क्योंकि भाई दो टेस्ट मैचेस 2021 2016 में हुए और आपको पता है कि 2016 से पहले इस स्कोर में ये सब खिलाड़ी नहीं थे, विराट कोहली और बाकी एक दो प्लेयर को मैं छोड़ दूँ तो। नेक्स्ट अगर बात करें हेड टू हेड की तो चौदह इनिंग चौदह मैचेस माफ करना दोनों टीम के बीच में, जिसमें कि इंडिया ही है जो जीती हुई है। बांग्लादेश को आज तक इन्होंने एक भी बार वो खुशी के पल दिए नहीं है।
चौदह में से बारह इन्होंने जीते, दो ड्रॉ खेले, बांग्लादेश आज तक नहीं जीत पाई है एक भी मैच अगेंस्ट इंडिया। रनों की बात करें तो मुशफिकर रहीम सबसे ऊपर है, नौ मैच में 625 रन है, हालांकि एवरेज 39 का रहता है। विराट कोहली सात मैच में 460, फोर्टी सिक्स के एवरेज के साथ में। शकीब अल हसन नौ मैच में 433 है, 27 का एवरेज रहता है। ऋषभ पंत तीन मैच में 296 है, एक सेंचुरी शामिल है, 59 का एवरेज। और लिटन दास छः मैच में 288, 32 के एवरेज के साथ में। वहीं पर शुभमन गिल तीन मैच में दो सौ छिहत्तर, एक मैच में एक सौ उन्नीस, एक, सॉरी, एक इनिंग में एक सौ उन्नीस, एक इनिंग में ज़ीरो, और बाकी के दो मैच में भी ठीक ठाक रन थे, बाकी 55। और उसके अलावा अश्विन है सात मैच में 270, 54 का एवरेज और सेंचुरी तो आपको पता ही है पिछले मैच में ही आई थी। नेक्स्ट अगर बात करें विकेट्स की तो फिर उसमें अश्विन सबसे ऊपर, सात मैच में 29 विकेट है अश्विन के नाम। शकीब अल हसन भी है जिन्होंने नौ मैच में 21 विकेट जो है अगेंस्ट इंडिया निकाल रखे हैं। मेहंदी हसन मिराज के छः मैच में 17 विकेट है। तैजुल इस्लाम नौ मैच में 12 विकेट के साथ में, जडेजा चार मैच में और 11 विकेट है। और कुलदीप यादव की बात करूँ, इसने भाई अगेंस्ट बांग्लादेश लास्ट टाइम जब खेला था तो एकदम बढ़िया वाला माहौल सेट कर दिया था, एक ही मैच में आठ विकेट निकाल दिए थे। और उसके बाद में अक्षर पटेल दो मैच में आठ विकेट के साथ में, और सिराज ने भी तीन मैच में आठ विकेट जो है अगेंस्ट बांग्लादेश निकाले हुए हैं। तो ये हो जाता है अभी के लिए अपने जो हेड टू हेड लीडर्स है बैटिंग एंड बॉलिंग से। स्क्रीनशॉट लेना चाहो तो ले लेना, स्क्रीन पॉज करके ले लेना, मैं एक मिनट रुका रहूँगा तो अच्छा नहीं लगेगा ना। बाकी देखो अगर बात की जाए अपने टीम के, तो टीम में मैंने रखा हुआ है ऋषभ पंत को, हाँ चलेगा भैया, यस ऋषभ पंत को पिक किया हुआ है। बाकी रोहित शर्मा है, विराट कोहली है, शुभमन गिल है, जायसवाल है, पूरा इंडियन का भाई बैटिंग ऑर्डर हमने पिक किया हुआ है। बाकी यहाँ से नजमुल हुसैन शांतो, मेहंदी हसन मिराज और हसन महमूद को रखा है। यहाँ से अगर रिस्क लेना हो तो नाहिद राणा है, और अगर थोड़ा सा इससे ज़्यादा सेफ जाना हो तो शकीब अल हसन है। बाकी गिल हो गया, जायसवाल है, जडेजा, अश्विन, बुमराह, मेहंदी हसन मिराज और हसन महमूद। कैप्टन किया है अश्विन को, वाइस कैप्टन मैंने अगेन यहाँ से जडेजा को ही ट्राई किया। रिस्क लेना हो तो फिर आपको पता है कि यहाँ से रोहित शर्मा और विराट कोहली भी काफ़ी बेटर ऑप्शन है। बट देखो ऐसा हो सकता है कि भाई यहाँ से इंडिया टीम जो है वो कई बार ऐसा हुआ है कि वो बहुत बड़े बड़े मार्जिन से जीती है, तो मे बी इनको एक इनिंग में रन बनाने का मौका मिले, दूसरे में रन, मौका ही ना मिले। बट यहाँ से जो हमारे बॉलर्स रहेंगे, चाहे वो अश्विन हो चाहे जडेजा हो, इनको दोनों इनिंग में बॉलिंग करने का मौका मिलेगा, ठीक है। तो वो एक चीज़ है, तो इसी वजह से अश्विन और जडेजा को किया हुआ है। तो ये हो जाती है फिलहाल के लिए टीम एंड सब चीज़ें। बाकी अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक ज़रूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किया हो तो फटाफट से कर लो। एंड, uh, इस वीडियो में जो गिव अवे है वो आप ये बता देना कौन सी टीम जीतेगी। तो अब ऐसा होगा कि बहुत सारे लोगों का सही सवाल सही जवाब होगा, तो जिसका भी सही जवाब होगा उसमें से कोई एक रैंडम को हम जो है विनर बनाने वाले हैं, ठीक है। तो इस वाले इसमें ऐसा गिव अवे, तो बस टीम का नाम पूरा लिखना, इंडिया है तो IND मर के मत छोड़ देना, इंडिया लिखना, और बांग्लादेश है तो बांग्लादेश लिखना। मेरे को पता है तुम सबने इंडिया ही लिखना है, वैसे तो कोई एक दो ही होंगे जो बांग्लादेश की तरफ जाएंगे अलग हट के जाने के लिए। आ, तो बाकी हो जाती है टीम एंड सब चीज़ें। Telegram Channel जरूर ज्वाइन कर लेना, डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा लिंक। बाकी ऑल द बेस्ट इस मैच के लिए, और मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही ज़्यादा जल्द।